दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो दोस्तों अगर आपके भी Gallery में फ़ोटोज़ या वीडियोज़ शो नहीं कर रही है तो आप किस तरह से अपनी इस प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे, आज की इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर अपनी गैलरी ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके सामने ब्लैंक शो करता है। यहाँ पर जो फोटोज़ है वह ओपन नहीं हो रही है, वह फोटोज़ आप नहीं देख पा रहे। तो देखिए इसे सोल्व करने का काफ़ी सिंपल सा तरीका है, चलिए जान लेते हैं। मैं आप सभी को तीन स्टेप बताऊंगा, वह तीनों स्टेप्स आपको कर लेने हैं। सबसे पहला स्टेप क्या रहेगा दोस्तों, आपको यहाँ पर अपनी जो फोटोज़ है यहाँ पर ऐसे लॉन्ग प्रेस करना है। आपके सामने यहाँ पर दिखाएगा आई का ऑप्शन, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा स्टोरेज यूजेज और यहाँ पर आपके सामने जो है चीज़ें और देखने मिल जाएंगी, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा क्लियर कैच का, तो आपको कैच क्लियर कर देनी है। डाटा क्लियर मत करना, सिर्फ कैच क्लियर करना, क्योंकि अगर आप डाटा क्लियर कर दोगे तो आपके वीडियोज़ और जो फोटोज़ है सभी यहाँ पर जो है डिलीट हो जाएंगी। तो सिर्फ आपको यहाँ पर कैच डिलीट करनी है, ठीक है। उसके बाद आप सब यहाँ से जो है इस तरह से बैक आ जाएंगे। यहाँ बैक आने के बाद आप सब यहाँ पर जो है अपना सेटिंग्स जो है में जाएंगे, ठीक है। सेटिंग्स में जाने के बाद आप सभी यहाँ से जो है थोड़ा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आपके सामने कोई भी आपके पास मोबाइल फ़ोन हो तो आपके पास यहाँ पर एक ऑप्शन देखने मिल जाता है अबाउट डिवाइस का। आपको यहाँ पर अबाउट डिवाइस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो आपका डिवाइस है यहाँ पर उसके बारे में डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने मिल जाएंगी। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर देखने मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो चेकिंग फॉर अपडेट्स आपको दिखाएगा और नीचे आप लोग देख सकते हैं कि आपके सामने अपडेट अवेलेबल दिखाएगा, जिसमें कि आपको यहाँ पर डाउनलोड एंड इसको इंस्टॉल कर लेना है। ध्यान रखिएगा कि आपके मोबाइल में नेट और या फिर वाईफाई यहाँ पर कनेक्ट होना चाहिए। अब देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर जो है क्लिक करना है। मैं आपको पहले दिखाऊंगा कि जो वर्जन है इसमें क्या क्या आपको बेनिफिट मिलेगा। तो देखिए जो भी आपकी प्रॉब्लम रहती है उसके लिए आ जाता है। जैसे कि आप लोग देखेंगे you can easily create an album on the home page of photos. यहाँ पर जो वीडियोज़ है और जो फोटोज़ है, स्टिकर्स, डाटा और यहाँ पर काफ़ी सारे जो चीज़ें हैं वह सोल्व करे रखते हैं। जो भी आपका अपडेट आता है तो आपको मोबाइल का अपडेट टाइम टाइम करते रहना चाहिए। साथ साथ यहाँ पर जो सिस्टम है इसकी जो स्टेबिलिटी है वह यहाँ पर ये इम्प्रूव करेगा। और यह कुछ चीज़ें हैं आपको ध्यान रख लेनी है कि जब भी आप इसको अपडेट करेंगे, अपडेट करने के लिए आपके पास जो है जो बैटरी है वह आपके पास सही रहनी चाहिए। आप आराम से इसको जो है डाउनलोड इंस्टॉल करके अपडेट कर लेंगे। अपडेट करते ही जो आपकी प्रॉब्लम है वह हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो है सोल्व हो जाएगी। अगर आपके पास यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, आपने जो है ऐसे कि यहाँ पर क्लियर कैच करा, मैंने आपको बताया भी। उसके बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, अपने मोबाइल में यहाँ पर जो है इसको लॉन्ग प्रेस करके इसको रिस्टार्ट कर लेंगे। तो रिस्टार्ट करने के बाद जो आपकी प्रॉब्लम है यहाँ पर वह सोल्व हो जाएंगी। तो इस तरह से आप जो है अपने इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। मोबाइल के सिस्टम के जो भी अपडेट आते हैं वह अपडेट आपको टाइम टाइम करते रहने चाहिए। Thank you, मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में।